सीरियल अनुपमा में चल रहा है हाई वोल्टेज ड्रामा, जहां अब वनराज का एक फैसला बदल कर रख देगा पूरी कहानी। जी हाँ दोस्तों, एक तरफ हमें लग रहा था कि वनराज अब अनुपमा के साथ ही रहेगा और अब उसे अपनी गलतियों का एहसास है, लेकिन अनुपमा ने उसको डाइवोर्स पेपर दिखाकर उसे मना करके वापस से उसका असली चेहरा सबके सामने ला ही दिया है। वनराज कभी नहीं सुधर सकता, ये तो हमें समझ आ ही गया है और वो काव्या से शादी करने वाला है। साथ में ही आपको आने वाले एपिसोड में दिखाया जाएगा कि वो पाखी को भी अपने साथ ले जाएगा और पाखी भी अपने पापा के साथ ही रहना चाहता है। लेकिन यहाँ पर अब अनुपमा को इस यहाँ पर एक और बड़ा कदम उठाने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अनुपमा ने सोच लिया है कि वो भी इस तलाक को नहीं रोकेगी क्योंकि वो अब उसको अपना पति मानती ही नहीं है वनराज को। तो यहाँ पर अब अनुपमा अपनी बच्ची को वापस पाने के लिए लड़ेगी एक जंग। जी हाँ दोस्तों, अनुपमा का एक नया अवतार हमारे सामने आने वाला है, जहां अनुपमा अपने हक के लिए लड़ती हुई नजर आएगी। वनराज ने सोचा था शायद अनुपमा ऐसा कोई बखाड़ा नहीं खड़ा करेगी, लेकिन अब अनुपमा ने भी ठान लिया कि इसको सबक सिखा के ही रहना पड़ेगा, ऐसे तो ये सुधरने वाला नहीं है। और वो अपनी बच्ची को पाने के लिए बहुत बड़ा कदम उठाएगी और एक नए अंदाज में अनुपमा की होगी एंट्री। जी हाँ दोस्तों, अनुपमा की एंट्री होगी जहां पर वो पाखी को पाने के लिए भी उस पर केस फाइल करेगी और यही काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग आपको आने वाले एपिसोड में दिखने वाला है, जहां अनुपमा का एक नया रूप, एक नया अंदाज, एक नई स्टोरी के साथ में शुरू होगा और इसको देखकर फैंस के साथ वनराज भी शॉक्ड हो जाएगा कि आखिर अनुपमा ऐसा कैसे कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, वनराज को सबक सिखाने के लिए अब अनुपमा लेगी एक नया अवतार जो उसको काफ़ी भारी पड़ने वाला है। वेल, क्या आप भी हैं एक्साइटेड इस एपिसोड के लिए? जल्दी से कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जहां हम आप तक पहुंचाएंगे आपके फेवरेट सीरियल की लेटेस्ट एपिसोड की अपडेट।